तो सबसे पहले योनो एप्लीकेशन ओपन करेंगे। ओपन होने के बाद लॉगिन बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए एम पिन है और यहाँ पे यूज़र आईडी है। यूज़र आईडी पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे देखिए कांट लॉगिन है, यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको यूज़र नेम आपको इंटर करना है। इसके बाद इंटरनेट बैंकिंग का प्रोफाइल पासवर्ड आपको इंटर करना है। अगर ये दोनों आपको पता नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे देंगे, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। दूसरा तरीका है एटीएम कार्ड नंबर और यहाँ पे एटीएम पिन। ये मैं दोनों तरीका इसी वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो के लास्ट तक आप बने रहिए। चलिए यूज़र नेम देना है और इंटरनेट बैंकिंग का प्रोफाइल पासवर्ड देना है और नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद देखिए डायरेक्ट यहाँ पे ये पेज खुल के आ गया, set your new internet banking password. आप जो है लॉगिन पासवर्ड यहाँ पे सेट कर सकते हैं। और लॉगिन पासवर्ड कैसे सेट करना है, आपको आठ से बीस करेक्टर में सेट करना है और कोई स्मॉल लेटर, कोई कैपिटल लेटर देना है और कोई न्यूमेरिकल देना है, कोई डिजिट देना है। एग्जांपल आपको वीडियो में दिख रहा होगा साइड में। तो चलिए हम जो रखना चाहते हैं पासवर्ड यहाँ पर रखेंगे और री इंटर में वही पासवर्ड आप देंगे। उसके बाद कंफर्म बटन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे जो हमको लॉगिन पासवर्ड बनाना है वो यहाँ पे दे चुके हैं और कंफर्म बटन पे क्लिक करेंगे और आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा। ओटीपी को यहाँ इंटर करना है और सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे हम ओटीपी दे चुके हैं और सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए password change, your password has been successfully change, please login using new password. तो गो टू लॉगिन पे हम क्लिक करेंगे और मैं आपको अब दूसरा तरीका दिखाने वाला हूँ कि एटीएम का डिटेल्स है और एटीएम का पिन से। तो फिर से लॉगिन बटन पे क्लिक करेंगे और यूजर आईडी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कांट लॉगिन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एटीएम कार्ड नंबर आपको इंटर करना है। उसके बाद एटीएम का पिन इंटर करना है। उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। आप दिखा रहे हैं एटीएम कार्ड नंबर इंटर कर चुके हैं, एटीएम पिन भी इंटर कर चुके हैं। उसके बाद नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे और आप यहाँ पे देख सकते हैं तुरंत ये स्क्रीन खुल जाता है। आप लॉगिन पासवर्ड बना सकते हैं। तो जो आप लॉगिन पासवर्ड बनाना चाहते हैं वो यहाँ पे आप रखेंगे, फिर से कंफर्मेशन में यहाँ आप रखेंगे। उसके बाद यहाँ पे कंफर्म बटन पे क्लिक कर देंगे। पासवर्ड किस तरह से बनाना है ये आपको बता चुके हैं। अभी आप पासवर्ड बनाना चाहते हैं वो आप इंटर कर देंगे। उसके बाद हम कंफर्म बटन पे क्लिक कर देंगे और आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा। ओटीपी इंटर करके सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। अगर किसी कारणवश ओटीपी नहीं आता है तो रिसेंट ओटीपी पे क्लिक करके दोबारा आप ओटीपी मंगा सकते हैं। तो चलिए हम ओटीपी दे चुके हैं, सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए password change, your password has been successfully change, please login using new password. तो इस वीडियो में हम आपको दोनों तरीके से दिखाए किस तरह से आप जो है लॉगिन पासवर्ड बहुत ही अब इजी हो चुका है, बहुत ही सिंपल हो चुका है।
बना सकते हैं।